जब आपके घर में भूखमरी आएगी और जब आप भूखे मरना शुरू होंगे, क्या आप अपने पिता, माता, बीवी, बहन, बच्चों को भूखा मरता देख सकते हैं? देख सकते हैं तो राम का आप नाम लीजिए, और नहीं देख सकते हैं तो राम के नाम पे सरकार गिराना ज़रूरी है कि ये हमारे मैकेनिज्म का फेलियर है, सरकार का फेलियर है कि आज की तारीख में चीन को लाल आंख दिखाने वाले पता नहीं क्या क्या लाल लिए घूम रहे हैं खुद के।
चीन और भारत का जो अभी मामला है, पिछले कई महीनों से चल रहा है, रुकने का नाम नहीं ले रहा है। अब देखा ये जा रहा है कि चीन पिछले दो दिनों से लगातार घुसपैठ करने की कोशिश कर रही है, लेकिन जो हमारी भारतीय सेना है वो मुंहतोड़ जवाब देने की कोशिश कर रही है। अब आपको क्या लग रहा है कि सब विपक्ष में बैठे हुए जो लोग हैं वो आवाज़ तो उठा रहे हैं, लेकिन जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं वो चुप्पी मौन धारण करते हुए सामने आ रहे हैं, इस पर बात क्यों नहीं की जा रही है?
बहुत बेहतरीन सवाल है, इसके दो पार्ट में जवाब दूंगा। पहला भाग तो ये है कि चीन और भारत के बीच में जो झगड़े चलते आए हैं वो आजकल के नहीं हैं, 1960 के दशक से सबके नज़र के सामने हैं। हमको पता है कि एलएसी अर्थात लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहीं भी निशान बना करके नहीं है, वो एक ऐसी जगह है जहां पता नहीं किसका कब्जा होना चाहिए, उनका या हमारा, यही परिस्थिति है। लेकिन जो भी मान लिया गया है, लेकिन वो भी बनाया नहीं है नक्शे पे। अब हकीकत मानिए कि 1960 के दशक से लेके आज तक चीन के साथ भारत के कई बार हाथापाई, लड़ाई सब कुछ हो चुका है, लेकिन कभी भी किसी राजनीतिक पार्टी ने उसको अपना राजनीतिक पपलू बनाने की कोशिश नहीं करी कि इसी तरह से हम बात करेंगे कि चीन को हरा दिया, मार दिया, काट दिया, पीट दिया। ये सब बातों का कोई अर्थ नहीं होता। आजकल की जो सरकार है वो अपने आप की गलतियां जो हैं दुनिया भर की इकॉनमी से लेकर के स्वास्थ्य तक की जो परेशानियां भारत को झेलने पड़ रही हैं उसको छुपाने के लिए गोदी मीडिया का इस्तेमाल करके ये लोग जानबूझ करके चीन के साथ हर रोज़ बॉल बाय बॉल कमेंट्री देने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि एक आम बात है, वहाँ पे रोज़ होता है।
Nishant Varma जी, अब ये बता रहे हैं चीन की तरफ से ये मैसेज आया है कि भारत को बासठ से भी ज़्यादा नुकसान पहुंचाएंगे। इसको देखते हुए तो ये समझ में आ रहा है कि चीन तो कहीं थरथरा नहीं रहा है, नहीं कांप रहा है, नहीं घर में घुसा हुआ है, वो तो खुलेआम चैलेंज पे चैलेंज करा जा रहा है। तो इधर से कुछ नहीं, क्यों नहीं कुछ किया जा रहा है? आखिर लाले कब दिखाई जाएंगी, कब सीना चौड़ा करके छप्पन इंच का मजबूत इरादे वाली जो सरकार बताया जा रहा था, कब आखिर कार्रवाई की जाएगी? वो तो लगातार हमले पर हमले किया जा रहा है।
देखिए, गोदी मीडिया इधर भी है और पिंग पिंग मीडिया उधर भी है। तकलीफ ये है कि ना तो चीन ने ये कहा है कि बासठ से ज़्यादा नुकसान पहुंचेगा, किसी आधिकारिक तौर पे नहीं कहा गया है। लेकिन जैसे हमारे यहाँ गोदी मीडिया होता है ना, वो गोदी गोदी मीडिया अपना उछलता कूदता रहता है बंदरों की तरह, संबित पात्रा टाइप, तो वो <clears throat> जैसे झूठ मूठ बोल जाते हैं कि ऐसा कर दिया वैसा कर दिया, इसी तरीके से चीन में भी पिंग पिंग मीडिया है जिनपिंग का, वो शायद ऐसा कुछ बोल देता होगा या किसी ने कुछ कह दिया होगा। और ज़्यादातर ये मालूम चला है कि ट्विटर पे से वो जाने वहाँ का जो सोशल मीडिया है उस पे फेक अकाउंट जैसे बनाते हैं ना भाजपा वाले यहाँ, वैसे वहाँ बना रखे हैं, उन लोगों ने कुछ ट्वीट कर दिया जिसको लेके देश के मीडिया ने हमारे एक पूरी की पूरी स्कीम चला दी कि चीन ऐसा कह रहा है। मुझे नहीं लगता कि चीन ने आधिकारिक तौर पे कुछ भी कहा। इनफैक्ट उनके जो विदेश मंत्रालय है उसने बहुत साफ कहा है कि हम भारत के साथ किसी भी तरीके की तनातनी या फ्रिक्शन नहीं चाहते। तो ये न्यूज़ कहाँ से बनती है, ये पब्लिक में आप लोगों को भैया काहे झूठ दिखाया जाता है, ये तभी दिखता है क्योंकि आप देखना चाहते हैं, झूठ देखना बंद कर दीजिए तो इन लोगों का धंधा बंद हो जाएगा। बाकी चीन और भारत के बीच में एलएसी को छोड़ के कोई विवाद नहीं है। लेकिन हाँ, भारतीय जनता पार्टी जो कि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की गोद में बैठी हुई है, सबको पता है 2009 2014 मोदी जी ने खुद अपने मंत्रियों को, एम पी एम एल ओ को भेजा कम्युनिस्ट पार्टी के पास से माओवाद सीखने के लिए। तो ये उनके आपस के संबंध हैं जिसकी बदौलत वो आपका खाली टाइम बिगाड़ रहे हैं।
लेकिन लगातार पिछले दो दिन से फिर से घुसपैठ करने की कोशिश कर रहा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी लगातार मन की बातें करते हैं, चाहे फ़ोटो शूट कराते हैं। बताइए ये भी जा रहा था कि फ़ोटो शूट कराने में लगभग छः से ज़्यादा घंटे लगा दिए उन्होंने, लेकिन चीन को लेकर के नहीं, अर्थव्यवस्था को लेकर के किसी तरीके से कोई सामने बात नहीं आई अभी तक, ऐसा क्यों?
देखिए भाइयों, सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसको समझने के लिए कि चीन दो दिन में घुसपैठ कर रहा, चार दिन में कर रहा, इसको समझने के लिए एक छोटी सी टेक्निकल बात मैं आप लोगों को समझा दूं। आप लोगों को याद होगा डोकलाम क्या हुआ था। डोकलाम के तहत जब चीन की सेना हमारे साथ झगड़े में आई थी, उसके बाद वुहान शहर जो कोरोना के लिए ज़्यादा फेमस हुआ, लेकिन उससे पहले 2018 में वुहान शहर में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहाँ के चीन के राष्ट्रपति जिनपिंग से मिलने गए थे और उस मीटिंग के दरमियान वुहान में उन्होंने ये निर्णय लिया था कि चीन की सेना, जिसको आप पीएलए कहते हैं, और भारतीय सेना ये एलएसी पे मिल करके समझौते से, प्यार मोहब्बत से बातचीत करके सारे के सारे मसलों को या तो ख़त्म करेगी या ठंडा रखेगी। उस समय भारत के जनरल रावत आर्मी के चीफ हुआ करते थे, जो आजकल सीडीएस हैं। सवाल ये उठता है जो हम सबके दिमाग में आता है कि 2018 से आज 2020 हो गया, ये गोदी मीडिया के नाम पे पाकिस्तान घुस गया, चीन घुस गया करते हैं। सवाल ये उठता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री अपने राजनाथ सिंह जी, उससे पहले निर्मला सीतारमन जी, जनरल रावत जो अब सीडीएस बन गए, भैया आप लोगों ने किया क्या वुहान के बाद से आज तक कि आज की ये परिस्थिति है कि चीन आप कह रहे हैं कि बार बार घुस रहा है। वो तो मोदी जी कहते कोई आया नहीं कोई गया नहीं, लेकिन पूरा दुनिया जानता है कि सब आए और सब गए। लेकिन हकीकत ये है कि ये हमारे मैकेनिज्म का फेलियर है, सरकार का फेलियर है कि आज की तारीख में चीन को लाल आंख दिखाने वाले पता नहीं क्या क्या लाल लिए घूम रहे हैं खुद के।
अर्थव्यवस्था को लेकर के बात की जा रही है कि लोगों के पास जो है रोज़गार नहीं है, लोग बाग पहले से ज़्यादा भूखे मर रहे हैं। खुद आरबीआई की भी ये बयान आया था कि जो लोग गरीब हैं इस देश के अंदर में और से और ज़्यादा गरीब हो जाएंगे। अभी हाल ही की जो जीडीपी के लेकर के बात की जा रही थी, माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन के करीब आया है आंकड़ा, उसको लेकर के भी काफ़ी घमासान मचा हुआ है। और निर्मला सीतारमण जी ये कह रही हैं कि एक्ट ऑफ गॉड है, क्या लग रहा है आपको?
देखिए भैया, बंदर चुनोगे तो सर्कस ही देखने को मिलेगा। आई I mean mean, कुछ और है तो बताइए आप। तो बंदर चुनोगे सर्कस देखोगे और क्या कह सकते हैं। एक्ट ऑफ गॉड का मैं क्योंकि अंग्रेजी में है तो अंग्रेजी में बता दूं, act of God ordained government disaster, यानी कि पूरा का पूरा भारत सरकार का ऑर्डेन किया हुआ डिजास्टर है, ये होता है एक्ट ऑफ गॉड। लेकिन हकीकत मानिए कि ये एक्ट ऑफ गॉड आज शुरू नहीं हुआ था। निर्मला सीतारमन जी, ये जो आपका डिजास्टर है ना, ये मैं एक छोटे से आंकड़े जानबूझ के लिख के आया हूँ, आपको बता देता हूँ कि 2018-19 के दूसरे तिमाही में तिमाही की जीडीपी थी 7.1। इसके बाद हर तिमाही एक एक करके गिनिएगा, 7.1 से नेक्स्ट तिमाही गिरी 6.6, 5.8, 5.0, 4.5, 4.7 और कोरोना काल आने से पहले जो क्वार्टर फोर कहलाता है, तिमाही चौथी 2019-20 यानी जनवरी से लेकर के मार्च, ये आई थी 3.1। यानी हमारे जो प्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, ये गड्ढे की तरफ ट्रेन को वैसे ही चला रहे थे जैसे वडनगर में ट्रेन आती थी जब रेल स्टेशन नहीं था और ये चाय बेचते थे। अर्थात देश को ये गड्ढे में लेके जा ही रहे थे। कोरोना काल के अंदर इन्होंने एक गलत निर्णय लिया। एक तो कोरोना काल इनका जो शुरू हुआ वो शुरू हुआ 19 मार्च 2020 से, जबकि दुनिया में कोरोना काल शुरू हो गया था दिसंबर के अंत में 2019 में। तो मोदी जी पता नहीं कौन से ज्योतिष को दिखाते हैं कि 19 मार्च 2020 को जब श्रीमान मोदी जी टीवी पे प्रकट हुए थे, देश को ऐसा भ्रमित कर दिया कि कोरोना काल उस दिन से शुरू हुआ। नहीं, लेकिन इन्होंने इस काल को देश का एक काल बना दिया। कोरोना काल तो इन्होंने बड़े बेसब्री से इंतज़ार किया दो महीना कि कब हम अपने फ़ायदे के लिए, इन्हें पता चल गया होगा कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था खत्म हो रही है। अर्थात इन्होंने अंत में मार्च के 25 मार्च से देश को किया तालाबंद। अब समझिए तालाबंदी से हुआ क्या। तालाबंदी से सारे रोजगार खत्म, चाहे वो घर पे ही लोग बैठे थे पर काम तो नहीं हो रहा था, सारी फैक्ट्रियां बंद, सारे प्रोजेक्ट बंद, सारे कंस्ट्रक्शन बंद, सब कुछ ताला बंद। अब आप सोचिए कि अगर भाई साहब आप जो नौकरी करते हैं मान लीजिए दस हज़ार रुपये महीने की, और अगर आप काम करने नहीं जाएंगे तो तनख्वाह तो आएगी नहीं, तनख्वाह नहीं आएगी तो आपके बीवी बच्चे और आप भूखे मरेंगे। इन्होंने देश को भूखा मारने के लिए पूरे देश में 25 मार्च 2020 से तालाबंदी कर दी, जबकि हकीकत जानिए कि इस तालाबंदी का रिजल्ट जो कि 550 कोरोना मरीज पे किया गया था, बढ़ चढ़ के कहा था कि हम कोरोना को कंट्रोल करेंगे, पुलिस वाले लाठी मारते थे, लोगों पे चालान होते थे, केस होता था। इन्होंने उसकी तरफ इतनी प्यारी तवज्जो दी कि आज 37 लाख से ज़्यादा कोरोना वायरस के मरीज पॉजिटिव गिने जा चुके हैं भारत में। अब अर्थ ये तो ये निकलता है कि एनडीएमए कानून लगा है, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट।
अब भाई सीधी सी बात है, कोई भी अकलमंद व्यक्ति बोलेगा कि अगर एनडीए में कानून लगा हुआ है तो उसका जो कोई भी चेयरमैन है, जो इस देश को 550 कोरोना मरीज से उठा के सैंतीस लाख से ऊपर ले गया, उसको तो अपनी कुर्सी से लात मार के निकाल देना चाहिए इस सरकार को। लेकिन ये सरकार वो नहीं कर सकती, क्योंकि उस एनडीएमए कानून के चेयरमैन खुद आपके प्रिय और देश को गड्ढे में ले जाने वाले प्रिय नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि इन्होंने जिस तरीके से देश की दुर्दशा की, तो ये जो minus twenty three point nine G D P आई है, ये इनके आने ही वाली थी, थोड़ा और देर से, बिना कोरोना के भी। ये ऑलरेडी मैंने जैसा आपको गिनाया, देश को गड्ढे में ले जा चुके थे। लेकिन आपको मीडिया के और अपने रैलियों के माध्यम से भ्रमित रखते हैं कि मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तुमको भूखा मारेंगे।
सर आपको क्या लग रहा है, अभी तो कुछ महीनों का ये आंकड़ा निकाल करके बताया, क्या आपको लग रहा है कि आने वाले समय में जिस तरीके से त्राहिमाम त्राहिमाम मचा हुआ है, क्या लग रहा है कि आगे जाकर के भी अर्थव्यवस्था में इससे भी ज़्यादा खस्ता हालत देखने को मिलेगा?
बिल्कुल। और मैं एक बात आपको बता दूं कि हम अपने आप को आम इंसान की ताकत को कम ना आंकें, क्योंकि याद रहे कि जब राजा हमारी ही लोगों की खुद की प्रजा का दुश्मन बन जाता है, और जब आपके घर में भूखमरी आएगी और जब आप भूखे मरना शुरू होंगे, क्या आप अपने पिता, माता, बीवी, बहन, बच्चों को भूखा मरता देख सकते हैं? देख सकते हैं तो राम का आप नाम लीजिए, और नहीं देख सकते हैं तो राम के नाम पे सरकार गिराना जरूरी है।